छे गाऊं में मतदान का बहिश्कार क्या गया है, रेल्वे अंडर पास नाब बनने से नारास्की देखी गई है, हास्पूर, फिपरेडी, नई बस्ती में चुनाफ का बहिश्कार क्या गया मुलवरिया मडिया गाउं में चुनाफ का बहिशकार किया गया है बूत 34-35 पर अब तक एक भी वोट नहीं पड़ा है तो लोगों में नारास की भी है विकास के कामों को लेकर लोग काफी जादा नारास नजर आ रहे हैं पहले भी कई चरण में देखी गए लेकिन न्यूज 18 आप से लगतार यहीं अपील कर रहा है कि अगर आप में नारास की भी है तब भी आप मतलदान करें ये कुछ जगा के नाम हम आपको बता रहे हैं जहां पर मतलदान का बहिशकार हो रहा है और तमाम रिपोर्टर्स हमारे साथ में इस वक्त मौजूद है ग्राउंड जीरो से उनका रुख करेंगे और साथी पैनल भी हमारे साथ में जुड़ा हुआ है उनके पास भी चलेंगे तो गोरकपुर से राम गोपाल हमारे साथ में है वरणसी से उपेंद्र दिवेदी है और गाजीपूर से मनीश मिश्रा हमारे साथ में जुड़ गया है मनीश का रुख कर लेते है मनीश गाजीपूर में तस्वीरे आप दिखाईए लोगों में कितना उत्सा है क्या लोग बढ़ चड़ कर मतदान करने पहुँच रहे हैं देखे आपको बता दें कि गाजीपूर में सुबा साथ बज़े से ही मद्दान सुरू हो गया है और गाजीपूर लोग सबार छेत रिखे दो हजार अरटीस पोलिंग गुथों पर लोग सुबा साथ बज़े से मद्दान कर रहे हैं इस समय हम नवापूरा प्रास्मिक पिद्याले के पोलिंग सेंटर पर खड़े हैं जहां पर लोग आ रहे हैं आपको दिखा सकते हैं कि कुछ लोगों की वो लाइने लगी हुई है जो बोट डालने के लिए खड़े हैं साथ ही यहां पर आप देख सकते हैं कि लोग बोट डालने के बाद सेलफी पॉइंट पर अपनी अपनी तस्वीरे भी ले रहे हैं मतलब बोट डालने के बाद लोगों में उसाभी नजर आ रहा है आप देख सकते हैं कि कुछ लोग बोट डालने के लिले इंतियाद में लगे हैं और कुछ लोग अंदर जा रहे हैं अपने आप में बेहत खास होती है कितना उस्साह है लोगों में देखे उस्साह की बात करें तो सुबह साथ बैसे ही कतारबद लोग पहुंचे और यह देखिए हर उमर के लोग पहुंच रहे हैं और कुछ ऐसी यह तस्वीरें हैं जैसे चाची है इनकी तस्वीर है जो प्रिद करती है उनलों को जो अप तक मद्दान के लिए चाची बोट डाल डाल ओले लिए दिखावा ज़रा इंगली दिखादा देखे वीलचेर पे पहुंची है चाची क्या उमर होगी इनकी क्या उम यहां पर खुद वारानसी के प्रत्शम नागरिक यानि के अधिय कreате मेर अशोग तिवारी बीऊ यहां पर हैं और यहां पर अशोग जी किन scène मुद्धो पर उप पहले मैं कहूंगा वोट की वो दिखा दें जिसे वोट डाला है तो उन्होंने भी अपना वोट कास्ट कर दिया हो यहां पर तमाम सारी जो तस्वीरे हैं वह यहां पर आप देखिए कितने कतार बंद लोग है और हम बात कर लेते हैं हमारे साथ मेर अशुक तिवारी जी आश और कोई तिसरा मुद्दा नहीं है फुरा कासित बंबं बोल रही है मोदी मोदी जी वहां साधना कर रहे हैं विपक्ष वहां पर्णाने क्या कहेंगे आप देखिए आपको पता होगा दोहजार चोड़ा मनिय परधान मंत्री जी वोटकिंग बाते गए थे उन्हें भी काग बाग जाएंगे को विद्रेश चला जाएगा यह सुबह से मैं देख रहा हूं कतारेश देखिए लगी है क्या लग रहा है कि मौसम को देखते हुए सुबह 10-11 वह तक मोस्टी लोग अपना वोटकास्ट करना चाहे रहे हैं देखे लोग देना चाहते हैं मुझे लग सकतार है क्या लग रहा है यह वरांसी में क्या रहेगा देश प्र देश में क्या रहेगा देश में नहीं है पनारत में आप जो नहरा है दस लाग पार हमें लगता उससे अधिकम जैएंगे ज्यादा जो मद्दान का जो चलना है ना उससे जाएंगे और देश में तो कुछ कहना ही नहीं है तो यह थे मेर शुक्तिवारी जिन्हों ने अपना वोट कास्ट किया यहां पर आप यह देखे कतारबद जो लोग है वो अपना वोट कास्ट कर रहे हैं बाबु जी किन मुद्धों वोट करने पहुंचे जनता को ज़रूरत है प्रात्मिक जरूरते हैं वो मिलनी चाहिए यह सब चाहिए और क्या करेंगे आप यूथ है किन मुद्धों वोट करने पहुंचे हैं वहां तो यहां पर मेर जो है मेर हैं उनकी माताई को मैंने दिखाया कि उनकी मेर अशुक्तिवारी की माता जी थी जिन्होंने 85 एर्स में अपना वोट किया है वेल्चेर से पहुंची है और मैं उनसे परिवार के लोगों से बात कर लेता हूँ मैटम क्या आप लोट कास्ट कर दिया है अपने विकास के मुद्धे पर जी तो मौसम देखे नर्म हो गया है लोग एक बड़ी खबर मिल रही है बनारस में अजे राय ने वोट डाला है बूत नंबर 75 पर मतदान किया है एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रस पार्टी की तरफ से कैंडिडेट है और बनारस से और वोट कास्ट करने के लिए पहुचे हैं कुछी देर में आपको तस्वीरे भी दिखाएंगे बूत नंबर 75 पर मतदान करने के लिए पहुचे ये देखिए तास्वीर आप देखिए कतार में लगकर अजे राय ने मतदान किया और साथी इससे पहले भी वो कॉंग्रस की जीत का दावा करते रहे हैं कुछ ऐसी ही बाते वो करते हुए नजर आए और देखिए उंगली पर लगी सिहाही लोगों को दिखा कर जादा से जादा संख्या में लोगों से मतदान करने के उन्होंने अपील की है कि और उपेंद्र हमारे साथ में जुड़े हुए हैं उपेंद्र तस्वीरे हम देख रहे हैं अजे राय ने तो मतदान कर दिया है और खाला कि जंता की राय हम लगातार लेते रहे हैं बीज़पी काफी जादा मस्पूत स्थिमें है ऐसे में क्या कुछ पत्रकारों से भी बा क्यों कि हमेशा हैं वो कहते रहें कि परनारस का विकास स्रफ काघस में हुआ है बाहरी बनाम इस्थानी का मुद्दा है और जो इस्थानी है वो है इसलिए उन्होंने अपने पक्ष में बात कही है उन्होंने कहा है कि इस बार बनारस का जो असली बेटा है वो चुनाव मैदान में हो जनता है समझ रही है इस बार के परणाम बदलने वाले है फिलाल उन्हो उने इस तरीके के राजितिक दावे किये है अब ये तो परणाम बताएगा चार्ज उनका लेकिन फिलाल जो आप स्थिती देख रहे हैं